आपसे एक क्वेश्चन पूछा है, क्वेश्चन क्या है कि which of the following sets are convex set, और नीचे में कौन सा ऑप्शन ये सही है, ठीक है, ये आपको ऑप्शन दिए हुए। अब हम इस क्वेश्चन का आंसर देखने से पहले convex set क्या होता है वो समझ लेते हैं। ओके, अब देखिए एक set है आपके पास में X Y such that X square plus Y square is equal to R square, तो यहाँ से एक सर्कल बना, लेकिन इस सर्कल के अंदर में एक लाइन को अगर हम ड्रॉन करते हैं तो इस बाउंड्री पॉइंट को टच करती है। इसका मतलब क्या हुआ कि वो convex set नहीं है। convex set की डेफिनेशन क्या है कि इस बाउंड्री पॉइंट को और उसी तरह से इस बाउंड्री पॉइंट के बाहर अगर आपकी लाइन ड्रॉन करने के बाद जाती है तो वो convex set नहीं बनेगा। तो लाइन ने क्या होना, कंडीशन क्या है कि लाइन अगर इस सर्कल के अंदर में है तो वो convex set बन जाएगा। सेकंड में देखते हैं हम X Y such that X square plus Y square less than R square, तो ये जो सर्कल बना है इसके अंदर में हम एक लाइन को ड्रॉन कर सकते हैं, तो ये convex set है। थर्ड नंबर पे देखते हैं X Y X square plus Y square less than और इक्वल टू आर स्क्वायर, इस सर्कल के अंदर में भी हम एक लाइन को ड्रॉन कर सकते हैं, इसका मतलब ये convex set है। फोर्थ नंबर पे देखिए X Y X square plus Y square greater than और इक्वल टू आर स्क्वायर, तो इस सर्कल के बाहर में आपकी लाइन ड्रॉन की जा रही है, इसका मतलब कि ये convex set नहीं है। फिफ्थ नंबर पे देखिए X Y X square plus Y square greater than R square, इस सर्कल के बाहर में भी हम लाइन को ड्रॉन कर सकते हैं, मतलब कि यहाँ से लेके ये हमारी लाइन इस सर्कल के बाहर जा रही है, इसका मतलब क्या हुआ कि ये convex set नहीं है। ये तो आपका फिफ्थ नंबर हुआ। आप सिक्स नंबर देखिए X Y Y is equal to one by X, X belonging to interval zero to one में हुआ, तो ये यहाँ पे भी आप जो लाइन को ड्रॉन करेंगे वो इस एरिया के बाहर जा रही है ना, तो इसका मतलब ये क्या हुआ, ये convex set नहीं है। सेवन नंबर पे देखिए X Y Y is equal to one by X, X belonging to semi, uh, close interval zero one, तो ये भी आपका convex set नहीं बनेगा। उसी तरह से एट नंबर पे है X Y Y is equal to one by X, X belonging to zero one union, उसमें अगर हम एक set को और मिला दें जीरो वन, तो ये भी आपका convex set नहीं बनेगा। जैसा कि एक ऑप्शन दिया हुआ है X Y, Y is equal to X, तो ये एक आपकी स्ट्रेट लाइन बन गई। अब स्ट्रेट लाइन से आप एक लाइन अगर ड्रॉन करते हैं एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे ज्वाइन करने के लिए, तो आपको क्या मिलेगा, वो तो आपका कनेक्टेड ही रहेगा। इसका मतलब क्या हुआ, Y is equal to X, इसका मतलब आप डायरेक्टली कह सकते हो कि वो convex set है, वो आपके एरिया के बाहर नहीं जा रही जो आपने ड्रॉन किया है। अब थर्ड नंबर पे देखिए X Y such that Y is greater than equal to X square, तो यहाँ से आपका एक पा-, पैराबोला बन गया। अब पैराबोला से आप किसी भी दो, दो पॉइंट को ड्रॉन करोगे तो वो पैराबोला के अंदर ही आने वाला है, तो ये भी आप कह सकते हो कि ये convex set है। लेकिन जो से-, सेकंड नंबर का है ना आपका, अब देखिए सेकंड नंबर पे क्या हो रहा है कि आपका मॉड ऑफ एक्स है, मॉड ऑफ एक्स इसका मतलब कि आपके पॉइंट क्या हो रहे हैं, चेंज हो रहे हैं। माइनस वन पे आपके वन, वन मिलेगा आपको, वाई की वैल्यू आप जब माइनस वन पुट करते हो तो, तो एक्स की वैल्यू आपको वन मिल रही थी, यहाँ पे इस तरह से आपको मिलेगा। लेकिन माइनस प्लस में जो आपकी वैल्यू आ रही है इसमें आपके पॉइंट क्या होंगे, जो एरिया शेडेड है उसमें आपके पॉइंट नहीं रहेंगे, उसके बाहर जाएँगे। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, इस क्वेश्चन का आंसर है आपका option number one and option number three.
जो आपसे क्वेश्चन पूछा है इसका आंसर क्या है आपका? Option number one and option number three. तो जो ऑप्शन नंबर सेकंड है ये आपका आंसर नहीं होगा। Option number one and option number three ये करेक्ट आंसर है।